गूट मॉर्निंग बनारस सुनने वाले सभी भाईयो बहनों को हमारा चैराम जी की हाँ तो भईया उठा लीजिए अपनी अपनी चै बढ़ा लीजिए अपने रेडियो और मुबाइल का वाल्यूम क्योंकि शुरू हो चुका है आपका अपना पसंदीदा शो जिसका नाम है गूट मॉर्निंग बनारस और कारिक्रम में आपके साथ हूं मैं आपका बनारसी बाबू तो बनारसी बाबू के साथ आप सुन रहे हैं आपकी वाड़ी आकाश वाड़ी हाँ तो भईया बाबा भोले का महीना सावन शुरू हो चुका है वो गाना तो आपको यादी होगा भईया श्रवड नक्षत्र से श्रावड का महीना बनता है जिसको आम बोल चाल में हम आप सावन कहते हैं और भईया इसावन में बनारसीयन के कुछ सूझा लाना तो उहा बहरी अलंग अचका अचक बाटी चोखा के सरोता पिरोगराम और उपर से मस्त चूर्मा आए हाए हाए मजा आ जाला गुरू लेकिन जे बनारसी ना हो ना ओके इस बात बड़ा अचरज हो ल लोग भक्ती भाव लिये आते हैं यहां के रज को माथे से लगाते हैं और वापस लग जाते हैं यही गुरू बनारसाओ जवन कलपना में आ जाये समझ नीजे बनारस में साकार है वैसे तो बनारस साकार और निराकार दुनों का शहर है अब अपने हिसाब से जो ब्यक्ति जो चाहे वो चुन ले शार्ट कट में कहें तो बनारस अपने आप में ब्रह्मान्ड है गुरू जिसका न आ है न था है बस खाली वाह वाह है हां तो काव हया कि कल संज्या के ललन्चा मिल गए वही अपने बिंदू माधो मंदिर के लगे जैरम्मी के बाद बतावे लगें कि कंगन वाली हवेली देखावे आए रहे हैं हम कें चच्चाई तो आप बड़ा बड़ी यहां काम किये अब बनारस में रहके यहां के आन बान और शान के बारे में तो जानना ही चाहिए अब वो भी कंगन वाली हवेली जो की बनारस के साड़े तीन हवेलियों में से एक है क का का कहें आप लोग आप लोग के नहीं पता 3 हवली के बारे में तो कोई बात नहीं ये बनार्सी बावु किस लिए है आज आप लोगन के कंगन वाली hiện के बारे में बता दे बाकि अड़ाईzna हवली अगली अगली बार हाँ ये कंग अंगन वाली हवेली गुरु पंच गंगा घाट के बगल में है अकुल पांच तल्ला का हवेली है इसको जब आप घाट की ओर से देखते हैं तो इसकी सभी मंजली दिखाई देती है मगर जब ऊपर आके देखेंगे तो खाली दूई मंजली आज से करीब 500 साल पहले राजा मा नोहर भगवान का दर्शन हो लाओं में तो अब बाहर तैलंग स्वामी जी के मठ हो तो भया आगे जब भी आप उधर जाएं हवेली में जरूर जाएं देखें और उस समय के स्थापत्य कला का दर्शन करें हाल चाल के क्रम में ही चच्चा बताएं कि आजकर लूंके बेट को 20 साल की उमर में ही हड़ी में बड़ा दर्द होता है कभी हाथ में कभी पैर में कभी एड़ी में बहुत दवा करकर करके हार गए बेचारे अब समस्या तो गंभीर थी तो हम कहें कि क्यों नई समस्या पर बात किया जाए तो हम बात किये गौव्मिन्ट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के भेलुपूर के सीनियर होमियोपैथिक मेडिकल ओफिसर डॉक्टर अनिल कुमार गुपताजी से तो बनारसी रस्मिक पगे डाक्टर सहाब ने जो बताया आप लोग भी सुनिया और उसका लाब उठाई है बनारसी बाबुजी और अर्मादर मैं बनारसी के लोगों का बिसेट कर इस बात पर दियान आकरिस्ट करना चाहूंगा कि युवा जो है वो खूब आ रहे हैं जो हड़ी की बीमारियों से ग्रसित हो के आ रहे हैं उसका जो में कारणा रहा है वो अपसे बड़ी बात है नव बादा बजे एक बजे राती में सो एक हो और सदेरे आट बजे उठाए खो तो कई से जगोई पर इनी रात दूसरी बात खान में खाती हैं जो बनार्टी स्टाइल में दूद, दही, पनीज, लक्सी, छाँच और देसी दार, चावल जो ना उस खाना में अपने कम कई के लोग पनी है अप्तिज्जा हो बढ़ आओ क्या कते हैं सैंड़िच है बना दुन्या बर की इस तरीके की दूसरी बात पहले जनल बनार्टी अदमी रहें उहां हचखते सारीक सारीक शहल्म करें तो चाप के खाब हो करें अब हालत यह हो कि баз información के लगए ना थे यह कंपने डीमीर उधा रहा हरा है, मांसी कुब दबाओ हो नेकिन सारीक क्यों लोग यह जो पाली है टेकिन उठाई कार उठाई चल दी तीसरी चीज़ धूप वितामिन डी जो है वो हमरे सरीर के लिए हम लोग उनके हड़ी के लिए बहुत ज़रूरी हो तो धूप की भी कमी होगे और खान पान में अपने जंग पूद बढ़ावाई के करड़ वजन बहुत बढ़ाई जाते ह चाब्रोटी सब्जी जों हम लोगों के गरण में बना लाया उके ठब्यश्यों के खाए अपने खाय में कैल्सियम अज़ा चीज बहाएं जैसे दूध हो, दई हो, पनीर हो, अंडा हो, चाच हो, नीट हो, हरी सबजी है, इस सम्में प्रोटीन के साथ कैल्सियम मेगनी से बढ़पूर मात्रा में मिले लगा, वकर रामाद थोड़ी दिर कम से कम आधा गंटा के पंद यह बहुत प्राइब चीज़ है, वो चीज़ के कमी करें, तो हम लोगं की यही कहाँ, कि सतर्क होई जाए, सावधान होई जाए हाँ तो वही यह, डाक्टर साब की बात आप लोग ध्यान से सुनिये और गुनिये, और अब बात करते हैं गुजरे हुए कल की, तो आपको बताएं कि आज का जो दिन है बीस जुलाई बहुते खास है, कहाँ कि आज ही के दिन धर्ती के बच्चे पहली बार अपने चंदा माम के घर गए थे, यानि आज ही के दिन नील आर्म स्ट्रॉंग के रूप में किसी इंसान ने चंदर्मा पर पहला कदम रखा था, अमेरिका के जॉन एफ कैनेडी अंतरिक्ष स्टेशन से उडा नासा का अंतरिक्षयान अपोलो 11 कुल चार दिन की यात्रा करके चांद पर जाता है, जिसका आयोजन इंटरनेशनल चेस फेडरेशन द्वारा किया जाता है, और साथ ही आज ही है जुबली कुमार यानि राजिंदर कुमार की जन्म जयनती, तो ही या अब इसके बाद आपको और एक बाद बताएं कि आज से बनारसी बाबू जब आएंगे तो आपक में 1934 में भाई रही, सबसे पहले दी रेश्टोरेंट के मालिक बदरी बाबू कलकत्य से रिक्षा बनवा कर इहां लाए थे, हाला कि जब रिक्षा शहर में किराय पर चलवाना शुरू किये तो उस समय के इक्का तांगा वालों ने इसका बहुत बिरोध किया, पुरनी ये आपको बता दें कि आज शाम साथ बजे से नागरी नाटक मंडली न्यास द्वारा रजत जैंती नाट शाला के तहत नाटक महा भूज का मंचन ट्रिक्षा ग्रह में किया जाएगा, तो आप भी जाहिए और वहां पर आनंद लीजे, और चलते चलते आपको और भी बता दे कि आजादी कामलित महुत्सव के अंतरगत संस्कृति विभाग द्वारा संस्कृतिक प्रतिभा खोज का आयोजन सभी जनपदों में किया जा रहा है, जिसमें कि आवेदन कि आज अंतिम्तित्थी है, तो यह लोग कला के जो भी कलाकार हैं, वो up culture.up.nic.in से form डाउनलोड कर के उसे भर के विभाग के कार्याले गुरुधाम मंदिर दुरुका कुंट में जमा कर सकते हैं, तो यह तो हुई सूचना और उसके साथ सावधानी की बात यह है कि कल भी शहर में कोरोना के नव नए मरीज पाए गए हैं, और इस तरह शहर में कुल active cases 74 हो गए हैं, तो भईय स्वस्त रहेंगे, तो आपका समाज और आपका परिवार भी स्वस्त रहेगा, तब बे तो आप दुरु चका चक रहेंगे, सावन का महीना शुरू हो गया है, मस्ती भी करना है, जूमना भी है, मेला लगा हुआ है, नाटिमली मैदान में भी, संकट मूचन मानस मंदिर में अरहम्हादेव